नमस्कार साथियों, एक हास्य कथा लाया हूँ, कार का टायर। एक दिन एक कॉलेज के चार लड़कों ने देर रात तक पार्टी की और खूब मज़े किए, लेकिन उनका इस बात पर ध्यान नहीं गया कि अगले दिन उनका क्लास टेस्ट है और उन्होंने कुछ पढ़ाई भी नहीं करी। जब उनको ये याद आया तो वे सोचने लगे कि प्रिंसिपल से क्या बहाना करें कि वे हम पर विश्वास करें और टेस्ट से छुटकारा पाएँ। तो सुबह उन्होंने अपने आप को ग्रीस और धूल से लथपथ कर दिया और प्रिंसिपल के ऑफ़िस में पहुँच गए। वहाँ उन्होंने बताया, सर, कल हम रात एक शादी में गए थे। शादी से जब वापस लौट रहे थे तो हमारी कार का टायर बीच रास्ते में ही फट गया था। हम लोग कार को धक्के मार मार कर उसे वापस लाए। इसी चक्कर में हमारी पढ़ाई नहीं हो पाई। प्रिंसिपल ने उनकी दुख भरी दास्तान सुनी और कुछ सोचा। प्रिंसिपल ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारा तीन दिन बाद टेस्ट लूँगा। चारों छात्र मन ही मन खुश हो गए और उन्होंने प्रिंसिपल को धन्यवाद दिया। जब तीन दिन बाद टेस्ट का दिन आया तो चारों प्रिंसिपल के पास गए। प्रिंसिपल ने टेस्ट के लिए चारों को अलग अलग कमरों में बिठाया। चारों लड़कों को कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि उन्होंने तीन दिन में कड़ी मेहनत की थी। उनको पेपर दिया गया। पेपर में दो प्रश्न थे। पहला एक अंक का आपका नाम, दूसरा निन्यानवे अंक का कौन सा टायर फटा था और चार ऑप्शन थे, आगे का बायां, आगे का दायां, पीछे का दायां और पीछे का बायां। टेस्ट के बाद चारों का क्या हाल हुआ होगा, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कैसे उनके दिल की धड़कनें बढ़ गई होंगी। इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि आप फ़न कीजिए, मज़े कीजिए, लेकिन अपनी ज़िम्मेदारी से मुँह मत मोड़िए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। कहानी को शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।